हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप सब। आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Vijay Kalia CITS में। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे जो आपका CITS 2nd Phase Counselling थी उसका फ़िलहाल कोई अपडेट नहीं आया है और वो काउंसलिंग आज होगी भी नहीं, ठीक है। उसके बारे में एक बहुत बड़ा अपडेट आया है, मैं वो बताऊंगा। वो काउंस जो सेकंड फेज काउंसलिंग है वो कब से स्टार्ट होगी। और हाँ दोस्तों, जिन्होंने फर्स्ट जो फेज में जिनका प्रोविजनल एडमिशन हो चुका है उनके लिए Transfer round की Date आ चुकी है। इस विषय पे हम बात करेंगे। अगर आप इस चैनल पे नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, अगर आपको जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दे। और हाँ, अगर आप अभी तक हमारे टेलीग्राम ग्रुप से नहीं जुड़े हैं तो उसको भी ज्वाइन कर ले, वहाँ पर भी आपको टाइम टू टाइम अपडेट मिलती रहती है, ठीक है दोस्तों। जैसे ही आप निम की ऑफिशियल वेबसाइट पर आओगे तो आपको यहाँ पर कोई अपडेट देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। लेकिन मैं आपको दिखाता हूँ, अभी किसी दोस्त ने मुझे टेलीग्राम जो हमने ग्रुप बना रखा है उस पर किसी ने भेजा था और मैं दिखाता हूँ, उसमें पूरा ये चेंज कर दिया गया है, क्योंकि जो फर्स्ट फेज काउंसलिंग में जिनका प्रोविजनल एडमिशन हो चुका है उनके लिए Transfer round आ चुका है और जो सेकंड फेज काउंसलिंग है उसकी Date बदल चुकी है, वो मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है दोस्तों। आप देख सकते हैं ये पूरा शेड्यूल दिया गया है, schedule for cits admission for session 2022-23। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर जो Transfer round, यहाँ पर क्लियर मेंशन है, Transfer round आपका 27 तारीख से शुरू होगा और 28 तारीख तक चलेगा। और फिर जो Transfer round में जो बच्चे पार्टिसिपेट करेंगे 29 तारीख को उनका रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है। और Transfer round में कौन पार्टिसिपेट कर पाएगा, देखिए दोस्तों, Transfer round में वो पार्टिसिपेट कर पाएगा जिन्होंने प्रोविजनली एडमिशन ले लिया है, ठीक है। जिन्हों, जिन्हें फर्स्ट फेज काउंसलिंग में, अ, कॉलेज अलाउट हुआ था, फिर उन्होंने प्रोविजनल एडमिशन ले लिया है। और दूसरा ये कि उनको फर्स्ट चॉइस अगर नहीं मिली है, जो उन्होंने 5 चॉइस डाली थी उनमें फर्स्ट चॉइस अगर आपको नहीं मिली है तो आप Transfer round में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो कल जो Transfer round है उसका लिंक ओपन हो जाएगा और 29 तारीख को उसका रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है। अब बात करते हैं सेकंड फेज काउंसलिंग कब से स्टार्ट होगी। तो आपकी सेकंड फेज काउंसलिंग 29 तारीख से स्टार्ट होगी और ये 29 तारीख से लेकर 31 तारीख तक आप कॉलेज चॉइस कर पाओगे, ठीक है। फिर 1 तारीख को आपका रिजल्ट आ जाएगा, जो आपको सेकंड फेज काउंसलिंग में जो पार्टिसिपेट करेंगे और जिनको कॉलेज अलाउट होगा तो यहाँ पर पता लग जाएगा 1 तारीख को। और 1 तारीख से 3 तारीख तक आप जाके, अ, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा सकते हैं, यानी प्रोविजनल एडमिशन ले सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो ये बहुत बड़ा चेंज आया है, ये आप देख सकते हैं, ये इसमें थोड़ा सा चेंज है, इसको देख ले। और बाकी मैं इसको टेलीग्राम ग्रुप पे भी डाल दूंगा, इसको आप वहाँ से भी जाकर देख सकते हैं। तो जिन लोगों ने टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया तो उसको भी ज्वाइन कर ले, ठीक है दोस्तों। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ठीक है दोस्तों। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।